जय हिंद दोस्तों, आज का सेशन में आप लोग का स्वागत है। आज हम लोग ADRA division south eastern railway का technician three C N W departmental question paper solve करेंगे, जो कि ये एग्जाम 11 जून 2024 को कंडक्ट हुआ था। तो चलिए डायरेक्ट क्वेश्चन में चलते हैं और सॉल्व करने का कोशिश करते हैं। तो जैसा कि पहले क्वेश्चन में हम लोग देख रहे हैं, which one of the following is not a vector quantity. तो यहीं पर देखिए जो चार ऑप्शन दिया गया है इसमें से कौन सा वेक्टर क्वांटिटी नहीं है पूछ रहा है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा मास हो जाएगा। तो इसमें पहले देख लेते हैं वेक्टर क्वांटिटी क्या है, स्केलर क्वांटिटी क्या है। तो वेक्टर क्वांटिटी ये ऐसा आप लोग का क्वांटिटी होता है जिसमें कि मैग्नीट्यूड प्लस डायरेक्शन, इसमें दोनों रहेगा वेक्टर क्वांटिटी में, लेकिन स्केलर क्वांटिटी में ओनली मैग्नीट्यूड रहेगा। तो इसमें आप लोग का देख लेते हैं ऑप्शन में, जैसे कि आप लोग का वेलोसिटी पूछा है, तो ये वेलोसिटी जो है ये एक वेक्टर क्वांटिटी है जिसका कि आप लोग का जो डेफिनेशन है ये डिस्प्लेसमेंट बाय टाइम हो जाता है। मोमेंटम ये मास इनटू वेलोसिटी हो जाता है मोमेंटम। एंगुलर वेलोसिटी जो होता है ये भी आप लोग का एक वेक्टर क्वांटिटी है। तो ये एंगुलर जो वेलोसिटी है ये आप लोग का change in angular rotation to the change in time हो जाता है, del theta by del T. तो इसी प्रकार ये तीनों वेक्टर क्वांटिटी है, लेकिन जो मास है ये ओनली स्केलर क्वांटिटी है, इसका मैग्नीट्यूड ये आप लोग का ओनली मैग्नीट्यूड है, इसमें कोई भी प्रकार का डायरेक्शन नहीं रहता है। नेक्स्ट चलते हैं, by which instrument the purity of milk is measured. तो दूध की शुद्धता किस यंत्र से मापी जाती है, तो ये हो जाएगा लैक्टोमीटर, ऑप्शन ए के साथ चलिए।
Which acid is used in making battery? Battery तैयार करने के लिए कौन सा एसिड यूज होता है? ये होता है sulphuric acid, H two S O four. How many total bones are there in human body? तो ह्यूमन बॉडी में 206 पीस हड्डियां रहती है, लेकिन इनिशियली न्यू बॉर्न बेबी में, जो न्यू बॉर्न बेबी ये केस में अराउंड लगभग 300 हड्डी रहती है, तो ये भी जरूर याद रखें। Which Indian state has least literacy rate? Bharat के किस राज्य में साक्षरता दर सबसे कम है? तो वो स्टेट हो जाएगा बिहार हो जाएगा। तो इसी हिसाब से जो हाईएस्ट लिटरेसी रेट जिस स्टेट में है ये हो जाएगा केरला हो जाएगा। तो साक्षरता का सबसे ज़्यादा दर केरला स्टेट में है और सबसे कम बिहार में है। Leander Paes associated with which sport? Leander Paes कौन सा खेल के साथ संपृक्त है, रिलेटेड है? तो ये हो जाएगा lawn tennis. In which state Gir national park is located? Gir राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो ये हो जाएगा गुजरात में, जो कि लायन या शेर के लिए फेमस है Gir national park. Which one of the following is not a classical dance of India? तो यहीं पर देखिए जो चार ऑप्शन दिया गया है इसमें से कौन सा भारत का शास्त्रीय नृत्य नहीं है। तो यहीं पर पहले देख लेते हैं। यहीं पर जो मोहिनी अट्टम है ये क्लासिकल डांस है, मोहिनी अट्टम। इसके साथ साथ कथकली ये केरला स्टेट से है, केरला स्टेट का ये क्लासिकल डांस है। कथक यूपी उत्तर प्रदेश का क्लासिकल डांस है। यहीं पर जो घूमर है ऑप्शन दो ही दे दिया गया एक ही साथ, अलग होना चाहिए था। तो ऑप्शन सी और डी में जो घूमर है ये आप लोग का जो घूमर है ये फोक डांस है।
ये लोक नृत्य है जो कि राजस्थान स्टेट से, राजस्थान स्टेट का ये फोक डांस लोक नृत्य है। तो ऑप्शन सी के साथ चलिए। ये जो घूमर है ये आप लोग का क्लासिकल डांस होगा नहीं। The city of Fatehpur Sikri was built by, यहीं पर देखिए फतेहपुर सीकरी शहर किसके द्वारा बनाया गया था, तो ये हो जाएगा सम्राट अकबर के द्वारा। ऑप्शन ए के साथ चलिए। Which of the following disease is caused by fungi, यहीं पर देखिए फंजाई के द्वारा कौन सा रोग यहीं पर जो डिजीज है यही होता है फंजाई के द्वारा, तो इसका सही आप लोग का आंसर हो जाएगा रिंग वर्म हो जाएगा। ये हो जाएगा रिंग वर्म जो कि फंजाई द्वारा होता है। और ये फंजाई का जो नाम है, name of fungi ring worm के लिए जो फंजाई के द्वारा होता है उसका नाम क्या है, ये है डर्मेटोफाइट्स। इसका नाम होता है डर्मेटोफाइट्स। इसके चलते ही रिंग वर्म या जिसको कि हम लोग दाद बोलते हैं यही होता है। Who are the first president of India, very simple question. तो पहला राष्ट्रपति भारत के, तो ये हो जाएगा doctor Rajendra Prasad ji, option B के साथ चलिए, जिनका कि पीरियड था 26 जनवरी 1950 से 13 मई 1962 तक, अराउंड लगभग ये 12 साल तक थे राष्ट्रपति। Who is the author of Panchatantra, यहीं पर देखिए पंचतंत्र जो किताब है इसका लेखक कौन थे, तो सिंपल ये हो जाएगा विष्णु शर्मा जी, ऑप्शन डी के साथ चलिए। Who is the information and broadcasting minister of India, Bharat के सूचना एवं प्रसारण मंत्री कौन है, श्री अनुराग सिंह ठाकुर, ऑप्शन डी के साथ चलिए। Select the option that is related to the third word on the same basis as the second word is related to the first word. तो यहीं पर देखिए जो फर्स्ट वर्ड के साथ आप लोग का सेकंड वर्ड रिलेटेड है, इसके साथ साथ आप लोग का तीसरा और चौथा के बीच में रिलेशन पूछा है। तो जैसे कि यहीं पर देखिए टोक्यो जो है ये जापान का कैपिटल है, ऐसे पेरिस किसका कैपिटल है, किसका राजधानी है, ये फ्रांस का राजधानी है, ऑप्शन बी के साथ चलिए।
Which of the following is the largest fresh water lake in India? निम्नलिखित में से कौन सी भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी का झील है? तो मीठे पानी का झील जो आप लोग का उलार हो जाएगा, उलार लेक। तो ये आप लोग का ऑप्शन बी, सॉरी फ्रेंड्स, ये ऑप्शन बी में है, जो कि जम्मू एंड कश्मीर में ये स्थित है उलार लेक, जो कि लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक है। तो इसी हिसाब से लार्जेस्ट सॉल्ट लेक ये क्या हो जाएगा? ये चिल्का झील हो जाएगा, जो कि उड़ीसा में है। Which is the following is the capital of Manipur? तो यहीं पर देखिए मणिपुर का कैपिटल पूछा है, राजधानी पूछा है, जो कि ये इम्फाल हो जाएगा। इसी हिसाब से देख लीजिए अगरतला ये त्रिपुरा का कैपिटल है, शिलोंग मेघालय का कैपिटल है, आइजल ये मिजोरम का कैपिटल है। Which of the following Indian state has longest coast line? निम्नलिखित में से किस भारतीय राज्य की तटरेखा सबसे लंबी है? तो यहीं पर देखिए लार्जेस्ट कोस्टल लाइन पूछा है, तो ये आप लोग का लार्जेस्ट जो कोस्टल लाइन हो जाएगा ये गुजरात में है, largest coastal line. Option B के साथ चलिए, तो ये लगभग 1600 किलोमीटर का कोस्टल लाइन है। 1600 किलोमीटर का तटरेखा कोस्टल लाइन गुजरात में है। Which of the following festival is known as festival of harvest in Punjab? निम्नलिखित में से किस त्यौहार को पंजाब के फसल का त्यौहार के रूप में मनाया जाता है? तो ये हो जाएगा बैसाखी, जो कि अप्रैल महीना में मनाया जाता है पंजाब में। Who was the first Indian to win Nobel Prize in literature? साहित्य में नोबेल पुरस्कार जीतने वाले पहले भारतीय कौन है? ये भी आसान क्वेश्चन है, तो ये इसका आंसर हो जाएगा रवि रविंद्रनाथ टैगोर जी। ऑप्शन ए के साथ चलिए, जो कि 1913 में इनको नोबेल प्राइज मिला था लिटरेचर साहित्य के लिए।
तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए वो साहित्य किताब आप लोग का क्या है जिनके चलते रविंद्रनाथ टैगोर जी को नोबेल प्राइज मिला था। Which of the following team has won IPL 2024? तो देखिए यहीं पर इंडियन प्रीमियर लीग आईपीएल 2024 किस टीम ने जीता था? तो ये आप लोग का सही आंसर हो जाएगा Kolkata Knight Riders, option B के साथ चलिए, जो कि सनराइजर हैदराबाद को हरा के ये जीते थे। सनराइज हैदराबाद को हराकर यही जीते थे। नेक्स्ट चलते हैं फ्रेंड्स, राजभाषा का क्वेश्चन है। राजभाषा अधिनियम 1963 कब संशोधन हुआ? तो यहीं पर देखिए जो ऑफिशियल लैंग्वेज एक्ट ये आप लोग का कब अमेंडेड हुआ है पूछ रहे हैं। तो जैसे कि आप लोग जानते हैं ये आप लोग का पास हुआ था ऑफिशियल लैंग्वेज एक्ट, ये पास हुआ था 10 मई उन्नीस को और ये अमेंडेड हुआ, संशोधन हुआ 1967 में। ऑप्शन बी के साथ चलिए। राजभाषा अधिनियम कब पारित हुआ था? ये 10 मई उन्नीस को, ऑप्शन ए के साथ चलिए। राजभाषा अधिनियम की धारा 3-3 कब लागू हुआ था? Official language act section 3-3 ये लागू हुआ था 26 जनवरी 1965 को, 26 जनवरी 1965 को राजभाषा अधिनियम की सेक्शन 3-3 ये लागू हुआ था। हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? 14 सितंबर को हर एक साल हिंदी दिवस मनाया जाता है। वर्ल्ड हिंदी डे, अगर एग्जाम में आपका वर्ल्ड हिंदी डे, विश्व हिंदी दिवस के बारे में अगर आता है तो ये हो जाएगा टेंथ जनवरी। हर साल 10 जनवरी को मनाया जाता है विश्व हिंदी दिवस। संसदीय राजभाषा समिति सर्वप्रथम कब गठित की गई थी? तो यहीं पर देखिए संसदीय राजभाषा समिति के बारे में पूछा जा रहा है। तो ये parliamentary committee on official language, parliamentary committee on official language ये एस्टेब्लिश्ड हुआ था, ये गठित हुआ था 1976 को।
किस नियम में हिंदी का कार्य साधक ज्ञान की परिभाषा दी गई है? तो यहीं पर देखिए, यहीं पर क्वेश्चन है कि आप लोग का हिंदी में कार्य साधक ज्ञान, तो ये रूल दस में बताया गया है। Working knowledge of Hindi rule ten में बताया गया है। इसी हिसाब से रूल नाइन में बताया गया है हिंदी में प्रवीणता, हिंदी में प्रवीणता के बारे में बताया गया है, प्रोफिशिएंसी इन हिंदी। ये दोनों आप लोग रूल नाइन और रूल टेन को याद रखिए। मंडल राजभाषा कार्यान्वयन समिति की बैठक वर्ष में कितनी बार होती है? तो यहीं पर जेडो एल आई सी के बारे में बोला गया है आप लोग का, sorry friends, D O L I C के बारे में बोला गया है। Divisional official language implementation committee, इसका आप लोग का बैठक पूछ रहे हैं, इसका आप लोग का कितना बार मीटिंग होता है इसके बारे में पूछा गया है। तो ये साल में दो बार होता है। ऑप्शन डी के साथ चलिए, वंस इन सिक्स मंथ। राजभाषा अधिनियम में कुल कितनी धाराएँ हैं? यहीं पर देखिए ऑफिशियल लैंग्वेज एक्ट में कितना सेक्शन है पूछ रहा है, कितना धारा है पूछ रहा है, तो टोटल नाइन सेक्शन है। राजभाषा आयोग के सर्वप्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो राजभाषा आयोग के सर्वप्रथम अध्यक्ष जो चेयरमैन थे ये थे बीजी खेर साहब जी, बाल गंगाधर खेर। ऑप्शन बी के साथ चलिए। तो ये भी जान लीजिए, जो ऑफिशियल लैंग्वेज कमीशन, ये आप लोग का ऑफिशियल लैंग्वेज कमीशन ये कब एस्टेब्लिश्ड हुआ था, कि कब गठित हुआ था? सेवेंथ जून 1955 को। तो ये भी याद रखिए। राजभाषा नियम कब पारित हुआ? राजभाषा नियम सत्रह जुलाई उन्नीस सौ छिहत्तर को पारित हुआ था। ऑप्शन डी के साथ चलिए, सेवनटीन जुलाई 1976 को, सत्रह जुलाई उन्नीस सौ छिहत्तर को।
नेक्स्ट चलते हैं, जनरल साइंस का क्वेश्चन है, ओजन लेयर अक्कर्स इन। यहीं पर देखिए ओजन लेयर कहाँ पर रहता है, ओजन परत कहाँ पाई जाती है, ओजन लेयर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा, ये हो जाएगा आप लोग का स्ट्रेटोस्फीयर में। ऑप्शन बी के साथ चलिए, स्ट्रेटोस्फीयर ओजन लेयर इसी में ही पाया जाता है। Which of the following is a non renewable energy resources. यहीं पर देखिए निम्नलिखित में से कौन सा गैर नवीकरणीय ऊर्जा है। यहीं पर आप लोग का क्वेश्चन है, which of the following is a non renewable energy resources. निम्नलिखित में से कौन सा अनवीकरणीय ऊर्जा संसाधन है। तो ये हो जाएगा आप लोग का ऑप्शन डी के साथ चलिए, एक कोयला जो होता है ये आप लोग का अनवीकरणीय ऊर्जा होता है। बाकी जो सोलार है, मीथेन भी हम लोग इसको रिन्यूएबल कर सकते हैं, हाइड्रो इलेक्ट्रिक इसको भी कर सकते हैं, लेकिन कोयला जो है ये अनवीकरणीय ऊर्जा है। ऑप्शन डी के साथ चलिए। This group contains of non renewable organic resources. इस समूह में गैर नवीकरणीय संसाधन शामिल है। तो यहीं पर देखिए जो ऑप्शन दिया गया है इसमें आप लोग ऑप्शन को ठीक से रीड करिए और यहीं पर आप लोग को निकालना है नॉन रिन्यूएबल ऑर्गेनिक रिसोर्सेस। तो ये हो जाएगा आप लोग का ऑप्शन बी में देखिए नेचुरल गैस हो गया, ऑयल हो गया, कोयला हो गया, तो ये सब आप लोग का नॉन रिन्यूएबल ऑर्गेनिक रिसोर्सेस है। ऑप्शन बी के साथ चलिए। Which law is also known as law of inertia. किस नियम को जड़त्व का नियम भी कहा जाता है? तो न्यूटन्स का जो आप लोग का कौन सा नियम है जिसको लॉ ऑफ इनर्शिया या जड़ जड़त्व का नियम बोला जाता है, तो ये इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा option A, Newton first law. तो न्यूटन फर्स्ट लॉ क्या बोल रहा है? An object at rest और in motion will remain that's way unless acted upon by an external force. तो यहीं पर देखिए कोई भी वस्तु ये स्थिर रहेगा या गतिशील रहेगा, कोई भी वस्तु स्थिर रहेगा या गतिशील रहेगा जब तक कि इसके ऊपर कोई भी बाहरी बल का प्रयोग ना हो। तो इसको बोलते हैं लॉ ऑफ, आप लोग का फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन, जिसको कि लॉ ऑफ इनर्शिया भी बोला जाता है, जड़त्व का नियम भी बोला जाता है।
A passenger in a moving train tosses a coin that falls behind him. It means that the motion of the train is. चलती ट्रेन में एक यात्री एक सिक्का उछलता है जो कि उसके पीछे गिरता है। जो चलती हुई ट्रेन में कोई आदमी अगर सिक्का को उछालेगा तो उसके पीछे ही गिरेगा। इसका मतलब है कि ट्रेन में गति क्या है, तो ये ट्रेन का गति जो हो जाएगा यहीं पर ये एक्सीलरेटेड हो जाएगा, ये त्वरित गति हो जाएगा, जिसके चलते सिक्का उछलने पर आदमी का पीछे ही गिरेगा। तो ऑप्शन बी के साथ चलिए। If the mass of a body is doubled and its velocity becomes half, then the linear momentum of the linear momentum of the body will. तो यहीं पर देखिए आप लोग का मास दे दिया, mass, mass of the body double, mass double हो जाएगा और वेलोसिटी हाफ हो जाएगा। यही कंडीशन में लीनियर मोमेंटम क्या होगा, यहीं पर क्वेश्चन है। तो यहीं पर देखिए यदि पिंड का द्रव्यमान दो गुना कर दिया जाएगा और उसका वेग आधा हो जाएगा तो पिंड का रैखिक संवेग का क्या होगा। तो यहीं पर देखिए आप लोग का सिंपल है, देख लेते हैं पहले, पहले देख लेते हैं momentum. Momentum P equal to यहीं पर देख लीजिए एम इंटू we होता है। तो यहीं पर आप लोग का मास जो है, मास हो जाएगा डबल हो जाएगा, टू एम हो जाएगा, और वेलोसिटी जो है ये हो जाएगा आधा हो जाएगा। यहीं पर क्वेश्चन था कि मास को डबल कर देंगे और वेलोसिटी को आधा कर देंगे, तो यही कंडीशन में आप लोग का मोमेंटम निकालिए, ये हो जाएगा आप लोग का two M into half भी, तो इसको दो से दो काट दीजिए, ये सिंपल हो जाएगा एम भी हो, एम भी हो जाएगा मोमेंटम। इसका मतलब ये मोमेंटम जो है ये सेम रहेगा। अगर आप लोग का कोई भी बॉडी में मास को डबल कर दीजिए और वेलोसिटी को आधा कर दीजिए तो यहीं पर आप लोग का लीनियर मोमेंटम वही सेम ही रहेगा। ऑप्शन बी के साथ चलिए। Which among the following metal is the lightest. यहीं पर देखिए चार ऑप्शन दिया गया है, इसमें से कौन सा धातु सबसे हल्की है, तो ये हो जाएगा एल्यूमिनियम हो जाएगा। Which of the following metal is the purest form of iron. Iron का सबसे प्योरेस्ट फॉर्म, लोहे का शुद्धतम रूप क्या है, तो ये हो जाएगा wrought iron.
A group of individuals of a plant और animal species inhabiting a given area is called. किसी दिए गए क्षेत्र में रहने वाले पौधे या पशु प्रजाति के व्यक्तियों के समूह को क्या कहा जाएगा? यहीं पर देखिए, group of individual of plants और animal species inhabiting a given area. तो यहीं पर आप लोग का दिया है प्लांट एनिमल स्पीसीज जो है ये एक आप लोग का एरिया में आप लोग का रहते हैं। तो इसी प्रकार का आप लोग का कंडीशन में इसको क्या कहा जाएगा? किसी दिए गए क्षेत्र में रहने वाले पौधे या पशु प्रजाति व्यक्तियों को समूह को क्या कहा जाएगा? ये बोला जाएगा पॉपुलेशन, जनसंख्या। The cutting down of trees is termed. Simple, यहीं पर अगर पेड़ पौधों को काटते हैं तो इसको डिफोरेस्टेशन बोला जाता है। ऑप्शन सी के साथ चलिए। The natural place of an organism और कम्युनिटी is known as. किसी जीव या समुदाय के प्राकृतिक स्थान को क्या कहा जाता है? इसको बोलते हैं हम लोग आवास बोलते हैं, हैबिटेट बोलते हैं। The organism that live and organic materials and absorbs organic molecules by digesting enzymes are called. The organism that lives on organic materials and absorb organic molecules by digesting enzymes are called. वे जीव जो कार्बनिक पदार्थों पर रहते हैं और एंजाइमों को पचाकर कार्बनिक अणुओं को अवशोषित करते हैं, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे? उनको बोलेंगे डीकम्पोजर। ऑप्शन ए के साथ चलिए, इनको बोलेंगे अपघटक या decomposers. Plants are also referred as, पौधों को भी माना जाता है, क्या माना जाता है उनको? पौधों को, प्लांट्स को फ्लोरा भी बोला जाता है, इसको जरूर याद रखिए। Soil erosion can be prevented by, जो मृत्तिका आप लोग का क्षय होता है, मृदा अपरदन या जो सॉइल इरोजन होता है, इसको कैसे रोकेंगे? तो इसको पेड़ पौधा लगा के, वन रोपण करके, एफोरेस्टेशन करके ही इसको रोक पाएंगे। Soil erosion can be prevented by afforestation. पेड़ पौधा लगाइए, वन रोपण कीजिए और मृत्तिका जो क्षय है इसको रोकिए।
Energy produced by hydel power plant is, यहीं पर देखिए जो हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी पावर प्लांट होता है इसमें जो एनर्जी प्रोड्यूस होता है, उत्पादन होता है, उस प्रकार का ऊर्जा को हम लोग क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं नॉन पॉल्यूटिंग एंड रीन्यूएबल, गैर प्रदूषणकारी और ये होता है नवीकरणीय ऊर्जा। ऑप्शन सी के साथ चलिए। The lowest layer of the atmosphere is called, तो एटमॉस्फेयर का सबसे निचला स्तर, निचला परत क्या है? वायुमंडल की सबसे निचली परत कहलाती है, ये हो जाएगा आप लोग का ट्रोपोस्फियर हो जाएगा। ऑप्शन सी के साथ चलिए। तो इसमें भी आप लोग थोड़ा डाटा देख लीजिए, जैसे कि निचले स्तर से ट्रोपोस्फियर, इसके बाद इसके ऊपर स्ट्राटोस्फियर, फिर उसका ऊपर चलिए मेसोस्फीयर, थर्मोस्फीयर, इसके ऊपर एक्सोस्फीयर। ऐसे ही एटमॉस्फेयर का ये आप लोग का क्लासिफिकेशन नीचे से ऊपर तक ऐसे ही होता है। तो सबसे निचले वाला परत या स्तर जो हो जाएगा ट्रोपोस्फियर हो जाएगा। Which planet is known as the red planet, किस ग्रह को लाल ग्रह के नाम से जाना जाता है? ये हो जाएगा मंगल ग्रह, Mars. Which animal breathes through its skin, कौन सा जानवर अपनी त्वचा से सांस लेता है? यहीं पर आप लोग का पूछा है कि कौन सा आप लोग का जीव है जो कि इसका स्किन के माध्यम से सांस लेता है, तो ये हो जाएगा मेंढक हो जाएगा, फ्रॉग हो जाएगा। What is the boiling point of water, water का बॉइलिंग पॉइंट क्या हो जाएगा? तो यहीं पर आप लोग का वाटर का जो बॉइलिंग पॉइंट है ये हो जाएगा हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड। इसी हिसाब से वाटर का फ्रीजिंग पॉइंट, फ्रीजिंग पॉइंट जो कि हिमांक, पानी का हिमांक कितना हो जाएगा? Zero degree centigrade. What is the largest mammals in the world, विश्व का सबसे बड़ा स्तन्यपायी प्राणी कौन सा है? विश्व का सबसे बड़ा स्तनपायी कौन सा है? ये हो जाएगा ब्लू व्हेल, जिसको कि नील तिमी मछली भी बोला जाता है, blue whale.
नेक्स्ट चलते हैं फ्रेंड्स, कुछ इंग्लिश ग्रामर का क्वेश्चन है। Choose the incorrectly spelled word. यहीं पर देखिए कौन सा इनकरेक्ट है, इस, इसका स्पेलिंग देख लीजिए। तो यहीं पर जैसे कि देखिए ब्रिंजाल है, इसका स्पेलिंग ठीक है, माउस का भी स्पेलिंग ठीक है, ब्लिंक का भी स्पेलिंग ठीक है। ये देखिए स्लाइड जो है इसका स्पेलिंग आप लोग का ठीक नहीं है, करेक्ट नहीं है, तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा slide, S L I D E हो जाएगा, मतलब स्लाइड मतलब फिसलना। Select the word that is closest in meaning that is synonyms of the word bogus. तो ये देखिए बोगस का आप लोग का जो समार्थवाची शब्द हो जाए, समार्थवाची शब्द हो जाएगा, सिनोनिम्स समान अर्थ वाला शब्द क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा फेल्स। बोगस का आप लोग का जो सेम वर्ड हो जाएगा, सेम मीनिंग वाला वर्ड फल्स हो जाएगा। Choose the option that is correct passive form of the sentence. तो यहीं पर देखिए आप लोग का एक सेंटेंस दिया गया है, इसका पैसिव फॉर्म देखेंगे। We had eaten the cake, we had eaten the cake. तो सिंपल इसका पैसिव फॉर्म क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा the cake had been eaten by us. Option A में ही है the cake had been eaten by us, ये हो जाएगा passive form. Dash disease last for only shorter periods of time. तो किस प्रकार का जो आप लोग का रोग है, बीमार है, जो कि कम पीरियड के लिए रहता है, तो इसको हम लोग बोलते हैं एक्वेट बोलते हैं। जो एक्वेट डिजीज होता है ये आप लोग का सबसे कम पीरियड के लिए रहता है, जैसे कि कॉमन कोल्ड हो गया, कॉमन कोल्ड जो ठंडा होता है कॉमन कोल्ड, या फ्लू जो बुखार होता है, ये जल्द ही आप लोग का छूट जाता है, ये लॉन्ग टाइम रहता नहीं है। Select the most appropriate meaning of the given idiom. तो यहीं पर देखिए एक मुहावरा दिया गया है, इसका आप लोग का करेक्ट मीनिंग यहीं पर पूछा है कि इसका अर्थ क्या हो सकता है। यहीं पर देखिए जो इडियम या मुहावरा दिया गया है spill the beans, spill the beans, तो इसका आप लोग का जो अप्रोप्राइट मीनिंग हो जाएगा, लगभग इसका सही जो आप लोग का मीनिंग हो जाएगा, यहीं पर जो ऑप्शन दिया गया है ये हो जाएगा रिवील ए सीक्रेट। इसका मतलब है कि डिस्क्लोज ए सीक्रेट या रिवील ए सीक्रेट, रहस्य का खुलासा करना, राज खोल देना, रहस्य का खुलासा कर देना, तो ये आप लोग का अर्थ हो जाएगा स्पील the beans मतलब रिवील द सीक्रेट या डिस्क्लोज ए सीक्रेट हो जाएगा। ऑप्शन सी के साथ चलिए।
तो चलिए फ्रेंड्स, फर्स्ट पार्ट में ADRA DIVISION south eastern railway का technician three C N W departmental जो एग्जाम हुआ था 11 जून 2024 को, फर्स्ट पार्ट में 55 क्वेश्चन तक सॉल्व करते हैं। बाकी जो क्वेश्चन है इसको जल्द ही सेकंड पार्ट में सॉल्व कर देंगे और आप लोग का सेवा में इसको अपलोड कर देंगे। जो भी फ्रेंड्स अभी तक चैनल के साथ नहीं जुड़े हैं जल्द से जल्द जुड़ जाइए। देखिए कम्युनिटी पेज में डेली आप लोग के लिए क्वेश्चन अपलोड कर दिया जा रहा है। आप लोग का जो एक्स्ट्रा प्रैक्टिस के लिए ज़रूर डेली आप लोग जो एक्स्ट्रा क्वेश्चन है कम्युनिटी सेक्शन में क्लिक कीजिए और आप लोग को ढेर सारे क्वेश्चन मिलेगा। इसको प्रैक्टिस कीजिए, प्रिपरेशन कीजिए, जो कि आप लोग का डिपार्टमेंटल एग्जाम के लिए एकदम बेहतरीन आप लोग का अभ्यास होगा। तो मिलेंगे इसका सेकंड पार्ट लेके जल्द ही। जय हिंद दोस्तों।